नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे टीचिंग प्लेटफॉर्म SIKSHA CITY पे। तो दोस्तों, रोज रात को मैं पूरी कोशिश करूंगा कि रात को साढ़े दस बजे या ग्यारह बजे के करीब, इवन ग्यारह बजे मैं आपको बता दूं कि मैं आपको एक टेस्ट सीरीज प्रेजेंट करूंगा जो कि दस क्वेश्चंस का होगा। पहले मैं दस क्वेश्चन से स्टार्ट करूंगा, फिर वो पंद्रह क्वेश्चन, फिर वो बीस क्वेश्चन, फिर वो पच्चीस क्वेश्चन, ये ऐसे ही आगे बढ़ती रहेगी, इसी सीरीज में आगे बढ़ती रहेगी, जो कि शाम को एक सीरीज होगी आपकी पूरी जो जनरल अवेयरनेस पे बेस्ड होगी। और इसमें कोशिश करूंगा मैं कि इसको स्टैटिक जीके में कन्वर्ट कर दूं, जिसमें सारी चीज़ें आपको प्रेजेंट करी जाएंगी और जनरल अवेयरनेस के भी क्वेश्चन, जिसमें मैं करंट अफेयर को भी इसमें इंक्लूड करके प्रेजेंट करूंगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सेशन आपको अच्छा लगेगा। अगर ये सेशन अच्छा लगेगा तो इस पूरे क्लास जो है आपकी उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, वीडियोस को लाइक करेगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी करेगा। तो चलिए आज का हम पहला क्वेश्चन ले लेते हैं और उम्मीद करता हूं जो भी दस क्वेश्चन मैं आपको प्रेजेंट करूंगा ये सारे के सारे क्वेश्चन आप सही करेंगे। पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है कि which governor general banned the practice of sati. किस गवर्नर जनरल ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो कि आपको पूछा जा सकता है कि किस गवर्नर जनरल ने सती प्रथा पर जो है वो बैन लगाया था, उसको प्रतिबंधित किया था। ऑप्शंस हैं आपके पास एम्स हर्ट ने, रिपन ने, डलहौजी ने या विलियम बैंटिंग ने। तो उम्मीद करता हूं सारे लोगों ने क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा। और क्वेश्चन के आंसर क्या हो जाएंगे भाई, वो हो जाएंगे आपके, ध्यान रखिएगा विलियम बैंटिंग। ये मैं एक सेकंड में पेन सही कर लूं। चलिए वो कौन हो जाएंगे, वो हो जाएंगे विलियम बैंटिंग। ध्यान रखिएगा अठारह सौ उनतीस में, अठारह सौ उनतीस में विलियम बैंटिंग ने ये काम किया। ठीक है, अठारह सौ उनतीस में विलियम बैंटिंग ने काम किया। इनका साथ किसने दिया, राजा राम मोहन राय। ध्यान रखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट जो कि पूछा जाता है, राजा राम मोहन राय जी भी इसके लिए जाने जाते हैं। ठीक है, जिनको आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आधुनिक भारत का जनक कहा जा, जा, जाता है किसको? राजा राम मोहन राय ने। इन्होंने ही ब्रह्म समाज की स्थापना करी थी। कब करी थी? वो करी थी अठारह सौ अट्ठाईस में, जो कि आपको पूछा जा सकता है, जो कि एक हिंदू प्रॉपर पूरी कंप्लीट एक हिंदू सभा भी कही जाती है। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। संवाद कौमुदी भी इन्हीं का पत्र है। तो अगर पूछा जाएगा कि संवाद कौमुदी किसका है तो वो राजा राम मोहन राय का होगा। ये खैर एक्स्ट्रा डिटेल्स हो, ये ध्यान रखिएगा। विलियम बेंटिंक भारत के पहले गवर्नर जनरल भी कहे जाते हैं। प्लस गवर्नर जनरल सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने, कौन सा गवर्नर जनरल जिसने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया तो वो भी कौन हो जाएंगे? विलियम बेंटिंक ही हो जाएंगे। डलहौजी, ध्यान रखिएगा न्यू इंडिया के लिए डलहौजी को भी जाना जाता है। इलेक्ट्रिफिकेशन हो गया, पोस्ट ऑफिसेज हो गए, प्लस हमारा रेलवेज हो गया, ठीक है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स हो गया, इसके लिए कौन जाना जाता है? डलहौजी। रिपन जाने जाते हैं आपके, ध्यान रखिएगा रिपन जाने जाते हैं आपके हमारे कंटिन्यूअसनेस सेंसस के लिए। अगर पूछा जाएगा सेंसस के लिए कौन जाना जाता है तो वो मेयो हो जाएगा सेवनटीन टू में, ठीक है। और एटीन एटी वन में पूछा जाएगा तो वो कौन हो जाएगा? वो हो जाएंगे आपके आ, जो है रिपन। रिपन जाने जाते हैं कंटिन्यूअस सेंसस के लिए हमारे, यानी हमारे जो है जनगणना के लिए। तो अच्छा क्वेश्चन है, उम्मीद करता हूं आपने क्वेश्चन के आंसर भी सही किया होगा और जो भी मैंने एक्स्ट्रा डिटेल्स दी है वो भी आपको अच्छी लगी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ले लेते हैं।
यहाँ पे डिटेल्स दी गई है, देखिए राम, राजा राम मोहन राय की मदद से ये सारी चीजें बताई गई, आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस को इसका नाम कैसे मिला? How corona virus got its name? Due to their crown like projections, due to their leaf like projections, due to hexagonal surface structure या नन ऑफ these. यानी उसकी ताज जैसी संरचना से, उसकी पत्ती जैसी संरचना के कारण, उसके हेक्सागोनल सतह के कारण, या इनमें से कोई नहीं। अब देखिए कोविड से तो यार सबको ही पता है, पैंडेमिक घोषित हो चुका है, तो उसकी ताज जैसी संरचना के लिए इसका जो नाम है कोरोना वायरस दिया गया था, ध्यान रखिएगा। और इसको पैंडेमिक घोषित किया था किसने? डब्ल्यू एच ओ ने, ध्यान रखिएगा। डब्ल्यू एच ओ की स्टैब्लिशमेंट पूछा जाएगा 1948, 1948, ठीक है। उसके अलावा इसके अगर पूछा जाएगा हेड कौन हो जाएंगे तो वो हो जाएंगे टेड्रोस एडनम, ध्यान रखिएगा टेड्रोस एडनम, जो कि आपको पूछा जा सकता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ ने एक चागास डे अनाउंस किया सभी वायरल डिजीजेस के लिए। कौन सा day? Chagas day, very important, जो कि आपको पूछा जा सकता है। चागास डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं? वो हम सेलिब्रेट करते हैं 14 अप्रैल, नोट डाउन कर लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। 14 अप्रैल को हम चागास डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, जो कि आपको पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, कंफर्म पूछा जाने वाला। पैंडेमिक ध्यान रखिएगा घोषित किया किसने? डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस को। और ये इसका नाम कैसे पड़ा? तो उसकी ताज जैसी संरचना के लिए, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ये किताब आपको पूछी जाती है वुहान डायरीज। वुहान डायरीज किसकी किताब है? फांग फांग, जो कि आपको काफी ज्यादा पूछी गई। दोस्तों उसके अलावा एक चीज मैं आपको और अनाउंस करना चाहूंगा, आपको पता है कि मैं अनअकैडमी पे भी पढ़ाता हूं, अनअकैडमी पे मेरी बहुत सारी क्लासेस चलती हैं, वो भी मैं आपको बता दूं। उसके बारे में मैं बता देता हूं आप लोगों को। फ्री कॉम्बैट जो मिल रहा है अनअकैडमी पे, वो फ्री कॉम्बैट के बारे में जान लीजिए आप, ठीक है। फ्री कॉम्बैट मिल रहा है आपको, जिसमें आप फ्री में उसके सब्सक्रिप्शंस पा सकते हैं, ध्यान रखिएगा, फ्री में सब्सक्रिप्शंस पा सकते हैं। टॉप एजुकेटर्स की तरफ से वहां पे क्लासेस चलाई जा रही है, मेरी भी क्लासेस चलाई जाती है वहां पे, मेरी क्लासेस रेलवेज में भी चलती है, मेरी क्लासेस SSC में भी चलती है। बेस्ट बेस्ट फॉर्म है, वहां पे बहुत सारी चीजें, यानी 30 बैचेस एवरी वीक लॉन्च होते हैं, 300 क्लासेस पर डे होती हैं, प्लस 70 एजुकेटर जो है उस कैटेगरी के सारे के सारे फ्री हो जाते हैं। उनके पीडीएफ जब आप प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए जाते हैं, जब उनकी पीडीएफ, उनके टेस्ट सीरीज, उनके mock test, each and everything, ठीक है, वहां पे देखिए आपको सारे एजुकेटर्स मिल जाएंगे, अभिनव सर मिल जाएंगे, प्रतियोगिता दर्पण मिल जाएगा, वाईफाई स्टडी मिल जाएगी, यानी सब सब आपके लिए फ्री हो जाते हैं वहां पे। और इनके सबके बैचेस हैं आपके सीएचएसएल के लिए, सीजीएल के लिए, जीडी के लिए, हर एक चीज के लिए आपके बैचेस हैं यहाँ पे जो आपको मिल जाते हैं। उसके अलावा अभी देखिए सब्सक्रिप्शन लेने पे आपको पच्चीस सौ रुपए की टेस्ट सीरीज भी फ्री मिल रही है, जो कि बहुत अच्छा इनिशिएटिव है भाई कि टेस्ट सीरीज भी आपको फ्री मिल रही है, ताकि वहीं पे भी आप प्रैक्टिस कर सकें। प्लस हर संडे को आपका कॉम्बैट शुरू होता है, ध्यान रखिएगा, हर संडे को कॉम्बैट शुरू होता है, जिसको जाकर के आप फ्री में देख सकते हैं, ठीक है, जिससे आप एक करोड़ तक के जो है प्राइजेस जो है स्कॉलरशिप पूल है जिसको आप पा सकते हैं। यहाँ पे एक से तीन रैंक, चार से, मैंने आपको पहले भी बताया, चार से दस रैंक को भी पचहत्तर परसेंट स्कॉलरशिप है, पचास परसेंट स्कॉलरशिप ग्यारह से पचास परसेंट लोगों के लिए है, ग्यारह से पचास रैंकिंग में आने वाले। और उसके अलावा दोस्तों अगर आपको कॉम्बैट देना है तो संडे को बारह बजे दीजिए। उसके अलावा अगर पेड क्लासेस के लिए आपको सब्सक्रिप्शन ऑप्शंस देखते हैं, तीन सौ पच्चीस, चौबीस रुपए मंथ के पर मंथ के हिसाब से चौबीस मंथ का अगर लेते हैं तो वो तीन सौ पच्चीस हो जाएगा, यानी अठहत्तर सौ रुपए का जो है आपका जो है कि प्राइस है, फुल प्राइस अगर पूछा जाएगा, यानी यहाँ पे बहुत सारे 24 मंथ, 12 मंथ, 6 मंथ, 3 मंथ, 1 मंथ तक के सब्सक्रिप्शन प्लान दिए गए। आपको कोड अप्लाई करना होता है, चाहे कॉम्बैट देने के लिए चाहे ऐसे भी कोड अप्लाई करेगा Vimlesh at the rate fourteen, Vimlesh मेरा नाम है, at the rate special character और वन फोर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका जो है डिजिट, जिसको मैं दिखा देता हूं कोड को। यहाँ पे कोड आपको मिल रहा है, यहाँ पे नीचे मेरे स्क्रीन पे लिखा हुआ है। तो उम्मीद करता हूं ये कॉम्बैट और ये SSC वाला जो है प्लान आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मैं फिर से क्वेश्चंस पे चलता हूं, क्वेश्चंस ले लेते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों कि आ, ये क्वेश्चन हो गया, चले आगे बढ़ते। चले अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस के पहले ब्रिटिश राष्ट्रपति कौन थे, यानी ब्रिटिश प्रेसिडेंट पूछा गया बेसिकली कि कांग्रेस के पहले ब्रिटिश प्रेसिडेंट कौन हो जाएंगे। अच्छा क्वेश्चन है, इवन आपको पूरा इंडियन नेशनल कांग्रेस पूछा जाता है। ऑप्शन है विलियम वेटकन हो जाएंगे, एओ ह्यूम हो जाएंगे, जॉर्ज यूल हो जाएंगे, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए बेसिकली पहला पूछा गया है आपको अंग्रेज अध्यक्ष, तो इनको इलाहाबाद का जो अधिवेशन हुआ था वहां बनाया गया था, और ये कौन हो जाएंगे, ये हो जाएंगे जॉर्ज यूल। ध्यान रखिएगा इंडियन नेशनल कांग्रेस 1885 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी, किसके द्वारा, एओ ह्यूम के द्वारा करी गई थी, ठीक है। पहले अगर ब्रिटिश अध्यक्ष पूछे जाएंगे तो वो हो जाएंगे जॉर्ज यूल, वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि आपको पूछा जा सकता है। पहले मुस्लिम अध्यक्ष पूछे जाएंगे बदरुद्दीन तैयब, महिला अध्यक्ष पूछी जाएंगी एनी बेसेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, 1917, 1917। सरोजनी नायडू पूछी जाएंगी तो वो हो जाएंगी पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, ठीक है। उसी तरह दोस्तों आपको पूछा जाएगा कि जब गवर्नर, जब कांग्रेस की स्टैब्लिशमेंट हुई थी तब गवर्नर जनरल कौन थे, तो वो थे डफरिन। जब हमारी, जब हमको आजादी मिली थी तब कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था, ये सारे क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं, ये एक एक करके ये क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। पूछा जाता है कि जब हमें, जब हमें आजादी मिली थी तो गांधी जी कहाँ पे थे, तो वो हो जाएंगे बंगाल में। जब कांग्रेस, जब हमें आजादी मिली थी तब कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था, जेबी कृपलानी। ये सब क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन के आंसर क्या हो जाएंगे, वो हो जाएंगे जॉर्ज यूल, सॉरी एक सेकेंड, ब्रिटिश राष्ट्रपति, ये गलत लिखा हुआ है, इसको जॉर्ज यूल कर लीजिएगा, ठीक है। और ए ओ ह्यूम हो जाएंगे। अगर पूछा जाएगा कि कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कांग्रेस की स्थापना किसने करी थी, तो वो हो जाएंगे ए ओ ह्यूम, इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कॉमनवेल्थ अखबार के संस्थापक कौन थे, एनी बेसेंट, भिकाजी कामा, महात्मा गांधी या श्यामजी कृष्ण वर्मा। तो जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, कॉमनवेल्थ अखबार अगर पूछा जाएगा और वो कॉमनवील हो जाएगा, ठीक है, कॉमनवील अखबार पूछा जाएगा तो वो कौन हो जाएंगे, एनी बेसेंट। उसी तरह अगर आपको पूछा जाएगा कि केसरी का कौन हो जाएगा तो वो वल्लभ भाई पटेल। ये सारे पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। यंग इंडिया हो गया, इसके कौन हो जाएंगे, या हरिजन हो गया तो वो हो जाएंगे महात्मा गांधी जी। बंगाल गजट पूछा गया, जेम्स ऑगस्ट हिक्की। उसी तरह अगर आपको पूछा जाएगा लीडर किसका हो जाएगा तो वो हो जाएगा मदन मोहन मालवीय जी का। ये सारे पूछे जाते हैं आपको। मराठा किसका हो जाएगा, वो भी हो जाएगा आपका, आ, पूछा जाएगा तो आ, अगर मराठा पूछा जाएगा वो भी हो जाएगा आपका, क्या नाम है उनका, बाल गंगाधर तिलक, जिनका केसरी है, बाल गंगाधर तिलक केसरी का, आ, के, बाल गंगाधर तिलक जी का केसरी भी है और मराठा भी है, जो कि आपको पूछा जाता है। ये सारे न्यूज़पेपर्स आपके एग्जाम्स में मेंशन है जो कि आपको पूछे जाते हैं। इसका क्या हो जाएगा, इसके हो जाएंगे एनी बेसेंट। आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, मैकमोहन रेखा किन दो देशों को अलग करती है? तो मैकमोहन रेखा जो है वो इंडिया और चाइना को अलग करती है, जबकि भारत और पाकिस्तान को पूछा जाएगा तो वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा रेड क्लिफ, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। वहीं अगर पूछा जाएगा पाकिस्तान और अफगानिस्तान को क्या हो जाएगा तो वो हो जाएगी डूरंड लाइन। पाकिस्तान और अफगानिस्तान पूछा जाएगा डूरंड लाइन। वहीं अगर आपको पूछा जाएगा कि मैगिनॉट किसको करती है तो फ्रांस और जर्मनी को। हिडनबर्ग किसको करता है? जर्मनी और पोलैंड को। मेरहिम किसको करती है तो वो हो जाएगा आपका फिनलैंड और रशिया को। ये सारे क्वेश्चंस आपके बनते हैं। 22 डिग्री पूछा जाएगा इजिप्ट और सूडान, 20 डिग्री पूछा जाएगा लीबिया और सूडान, 24 डिग्री रिलेटेबल पूछा जाएगा वो भी भारत और पाकिस्तान से ही संबंधित है, जिसके फेवर में जो है कि भारत नहीं है। ये सारे जो इंटरनेशनल लाइन है, 49 डिग्री पूछा जाएगा वो हो जाएगा यूएसए और कनाडा। आपको 38 डिग्री पूछा जाएगा वो हो जाएगा साउथ और नॉर्थ कोरिया, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, चले, मांडवी और जुआरी नदियां किस राज्य में बहती है? तो मांडवी नदी भाई कहां हो जाएगा? गोवा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट जो कि आपको पूछा जा सकता है। जो गोवा की राजधानी है पड़वी, पणजी, वो किस नदी किनारे बसी है? तो वो मांडवी नदी के ही किनारे बसी हुई है, जो कि पूछा जाता है। वेरी इजी क्वेश्चन और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? ये भी देखिए बढ़िया क्वेश्चन है। तापी नदी, रावल, रावलमली नदी, नर्मदा नदी या तुंगभद्रा नदी? तो वो क्या हो जाएगा दोस्तों? वो हो जाएगा नर्मदा नदी। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित हो जाएगा? तो वो हो जाएगा नर्मदा नदी। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है आपको। ये सारे आपके प्रीवियस क्वेश्चन है जो कि आपको पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, खेतड़ी की खदानें किस खनिज के लिए फेमस है? तो खेतड़ी देखिए बेसिकली कहां हो जाएगा? राजस्थान। किस चीज के लिए फेमस है खेतड़ी की खदानें? तो ये बेसिकली जो फेमस है वो कॉपर के लिए फेमस है। ध्यान रखिएगा, खेतड़ी की खदानें पूछा जाएगा किस चीज के लिए फेमस है, तो कॉपर के लिए फेमस है। वेरी इंपॉर्टेंट। क्यूप्राइट अगर पूछा जाएगा किसका अयस्क हो जाएगा, तो वो किसका हो जाएगा? आ, वो कॉपर का ही हो जाएगा, जो कि आपको पूछा जाता है। ध्यान रखिएगा क्यूप्राइट। और खेतड़ी जो है वो राजस्थान के झुंझुनू जिले में है, जो अपने तांबा उत्पादन के लिए काफी ज्यादा फेमस है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है ये आपका। निम्नलिखित में से किस संशोधन के अधिनियम ने संविधान में दसवीं अनुसूची को सम्मिलित किया? देखिए ये क्वेश्चन भी I think अगर आप लोगों ने मेरी फ्री क्लास देखी होगी तो I think आज ही मैंने पढ़ाया था आपको। तो ये क्या हो जाएगा आपका? वो हो जाएगा बावनवां अमेंडमेंट। बावनवें अमेंडमेंट में जो है अधिनियम ने संशोधन में दसवीं अनुसूची को सम्मिलित किया। देखिए दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन है, ये आपको संशोधन पूछा गया है। वहीं आर्टिकल भी मैं यहाँ पे बता दूं तो बावनवें आर्टिकल में राष्ट्रपति एज अ पर्सन चुने आ, आ, जो है कि वो कार्यपालिका के हेड होंगे, ठीक है, वो बताया गया। तिरपन में, में जो है राष्ट्रपति की पावर को बताया गया और चौवनवे में क्या बताया गया है कि राष्ट्रपति एज ए पर्सन चुने जाएंगे। ये सारे आर्टिकल हो जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। वहीं दोस्तों अगर अमेंडमेंट की बात करें तो बयालीसवां संविधान संशोधन भी आपके लिए बावनवें के साथ सी, सीधे मैं बयालीसवें संविधान संशोधन पे आता हूं, जिसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें हमने धर्मनिरपेक्षता और उसके अलावा समाजवाद, इंटीग्रिटी, इनको जोड़ा हुआ है। ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय संविधान के किस देश से विद्वानों के मौलिक अधिकारों की अवधारणा को अपनाया गया है? बेसिकली पूछा गया है फंडामेंटल राइट्स हमने कहां से लिया है। बहुत इजी क्वेश्चन है, यूके से लिया है, यूएसए से लिया, फ्रांस से लिया है, यूएसएसआर से लिया। तो यूएसए से हमने क्या लिया है? फंडामेंटल राइट्स लिया है। मैंने आपको बताया था मौलिक अधिकार लिए हैं, जुडिशियल रिव्यू लिए हैं जिसको आप न्यायिक पुनरावलोकन कहते हैं, इंपीचमेंट लिया है यानी महाभियोग लिया, वाइस प्रेसिडेंट लिए हैं, प्रेसिडेंट लिए हैं, कहां से हमने लिया है? वो सब हमने लिया यूएसए से। सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान की सर्वोच्चता, ध्यान रखिएगा सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन पूछा जाएगा कहां से लिया है, हमने यहीं से लिया है। फ्री जुडिशरी, ध्यान रखिएगा अगर पूछा जाएगा कि स्वतंत्र न्यायपालिका हमने कहां से लिए, वो भी हमने कहां से लिए, वो भी हमने यूएसए से ही लिए, जो कि आपको पूछा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपको पूछा गया, तो ध्यान रखिएगा फंडामेंटल राइट्स हमने कहां से लिए, वो हमने लिए हैं यूएसए से। वहीं अगर फंडामेंटल ड्यूटी पूछा जाता तो वो हमने कहां से लिए, तो हमने रशिया से लिया हुआ है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपको पूछा गया है। अगर पूछा जाता आ, जो है कि ब्रदरहुड हमने कहां से लिया है, या फिर आपका जो है रिपब्लिकनिज्म कहां से लिया, यानी गणतंत्रता हो गया, बंधुता हो गया, कहां से लिया, तो वो हमने फ्रांस से लिया हुआ है। यूनाइटेड किंगडम से हमने क्या लिया हुआ है, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम हो गया। उसके अलावा जो है आपका मिनिस्ट्री ऑफ काउंसिल हो गई, सिंगल सिटीजनशिप हो गई, ये सब कहां से लिया गया है, वो तो यूनाइटेड किंगडम से लिया गया है। आगे बढ़ते हैं, चलिए भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये सेशन बहुत अच्छा लग रहा होगा। ध्यान रखिएगा टॉप टेन क्वेश्चंस को मैं आपको डिटेल्स भी कर रहा हूं, जो भी डिटेलिंग आपको बताई जा रही है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कोशिश करेगा उसको नोट डाउन करने की। भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? Who was the first Lok Sabha speaker of India? Hukum Singh, GV Mavalankar, Baliram Bhagat या नीलम संजीव रेड्डी? तो जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो कौन हो जाएंगे? जीवी मावलंकर। भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष पूछे गए। पहले अगर करंट में पूछा जाएगा तो वो कौन हो जाएंगे? वो हो जाएंगे, अगर करंट में पूछा जाएगा तो वो हो जाएंगे हमारे ओम बिरला जी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और अगर पूछा जाएगा इस बार कौन सी लोकसभा का चुनाव हुआ था, तो सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव हुआ था। आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन ले लेते हैं आज का। चलिए, पहली पंचवर्षीय योजना की समय रेखा क्या थी? What was the first five year, five year plan? 1950 से 1955, 1951 से 1956, 1952 से 1957 या 1947 से 1952। तो देखिए पहली पंचवर्षीय योजना जो चलाई गई थी, टोटल हमारे यहाँ 12 पंचवर्षीय योजनाएं चलाई गई। 2012 से 2017 जो है ये जो है लास्ट पंचवर्षीय योजना यानी 12वीं पंचवर्षीय योजना चलाई गई थी, फाइव ईयर प्लान, ध्यान रखिएगा। और पहली पंचवर्षीय योजना चलाई गई थी 1951 से 56 में, ध्यान रखिएगा दोस्तों। जो पंचवर्षीय योजना है ये प्लानिंग कमीशन, ठीक है, प्लानिंग कमीशन के तहत आती थी, यानी योजना आयोग के तहत आती थी। और योजना आयोग का अगर पूछा जाएगा एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था, तो वो भी मैं बता देता हूं, यह हुआ था 1950 में, 15 मार्च 1950 में योजना आयोग का एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा किया गया था। ध्यान रखिएगा पहले अध्यक्ष भी वही हो जाएंगे। इसके बाद इसको रिप्लेस कर दिया गया, इसको चेंज कर दिया गया, किसके? तो वो नीति कमीशन से इसको चेंज कर दिया गया। कहीं कहीं आपको पॉलिसी कमीशन भी लिख के आ जाता है। नीति कमीशन से भाई इसको चेंज कर दिया गया।
तो नीति कमीशन से चेंज किया गया, कब किया गया? 1 जनवरी 2015 में, और पंचवर्षीय योजनाओं को हटा दिया गया। ठीक है, 12 पं-, पंचवर्षीय योजनाओं को हटा दिया गया और वो चली थी लास्ट जो थी वो 12वीं पंचवर्षीय योजना थी। ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि आपको पूछा जाता है। पहली पंचवर्षीय योजना 1951 से 1956 में चली थी, जो कि आपको पूछा जा सकता है और पूछा भी गया है आपको। और लास्ट पूछा जाएगा तो वो 2012 से 2017 तक, जो कि 12वीं पंचवर्षीय योजना थी। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का सेशन आप लोगों को काफी अच्छा लगा होगा। अगर सेशन अच्छा लगा होगा तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और जो है, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care, good night.